दोस्तों मुश्कार आदाप सत्स्रियकाल नियोज क्लिक के कारिक्रम आज की बात के साथ मैं उर्मिलेश बहुत ठंड है पूरे उत्तर भारत में शीत लहर है लेकिन उत्तर प्रदेश में ये शीत लहर सियासतदानों के लिए ज्यादा असरकारी नहीं है खुब गर्मी है उनके बीच इतनी सरगर्मी है जबकि रहलियां वर्च्वल हो रही है बड़ी बड़ी रहलियां नहीं हो रही है और प्रतिबंद है पाबंदी है नुकर जो सभा है वो भी प्रतिबंदित है अब सिर्फ लोग घर घर जाकर प्रशार कर रहे हैं उसमें भी कुछ लोग कम हो जाते हैं लेकिन परदे के पीछे की सरगर्मिया इतनी तेज हैं कि पिछले चुनाव में भी इतनी नहीं देखी गई थी पुलिटिकल पार्टीज मैं पार्टी की बात नहीं कर रहा हूँ पार्टीज से नहीं कई राजनितिक दल जो बड़े दल हैं वो अपने अपने गेम प्लान के साथ तरह तरह की गत्विधियों में शामिल है और जाहिर है भारती जंता पार्टी देश की सबसे बड़ी केम प्लान है वो बड़े दिल्चस्प हैं अभी सबका खुलासा नहीं हुआ है तो आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश की सियासत से उभरते हुए सवालों पर उत्तर प्रदेश का जो चुनावी समर है वो इस शीत लाहर में भी कितना सरगर्म है और क्यों है इस पर हम सि और आजाद साब पर यानि अपरना और आजाद दोनों अलग-अलग धारा के अलग-अलग लोग लेकिन दोनों कैसे उत्तर प्रदेश की सियासत में अचानक एक नाम बन गये हैं अचानक उभर गये हैं अचानक इनको लेकर राजनीतिक सरगर्मिया तेज हो गई हैं अकिर क साल से राजनीत में हैं, 2017 में वो राजनीत में एक बड़ा हाथसा एपिसोड हुआ था बलकि एक कांड हुआ था जिस पर दरित उत्पिरन का भयानक कांड था, उससे वो खबर में आये थे, फिर वो गिरफतार हो गए, काफी दिन तक वो जेल में रहे, और फिर राश्टी सु प्रक्षा कानून हट गया, और फिर वो आये बाहर, और इसके बाद लोगों ने देखा कि बड़े-बड़े कानवाय के साथ वो घोमने लगे, लोगों की बीच, जहां भी उत्पिरन होता था, वो वहां पहुँच जाते थे, अपने खास अंदाज में वो पेश आये, अंशीराम की तरह नहीं थे, वो अन्य जो दलितनेता हैं उनकी भी तरह नहीं, अभी भी नहीं है, लेकिन उनमें एक अजीब तरह की हुमच है, एक अजीब तरह का एक आवेश है, और वो उनके बहुत सारे नौजवान समर्थकों को अच्छा लगता है, और बड़ी-बड गाडियों के साथ वो बड़े-बड़े काफिले में चलते हैं, तो बहुत ही एक दिल्चस्क सक्षियत के स्वामी हैं, मालिक हैं, चंशेकर आजाद, पहले वो चंशेकर रावन अपने को कहते थे, लेकिन अब चंशेकर आजाद कहने लगे हैं, और उन्होंने आजाद पार्टी बना ली है, तो भीम आर्मी उनका एक सामाजिक संगठन है और राजितिक पार्टी आजाद समाज पार्टी है, अभी पिछले दिनों, अभी इस चुनाव से पहले आपको बता दूँ कि सिर्फ इसी चुनाव में वो नहीं कुदे हैं, इसके पहले जबकि बिहार म कोई बड़ा उन्होंने कारिक्रम भी किया हो चुनाव से पहले, लेकिन पिछले बिहार के चुनाव में वो बकायदे वहाँ पर लड़ गये, उनकी पार्टी के लोग भी लड़े, और उन्होंने गठबंधन भी किया, किसी छोटी पार्टी से किया, जो ओरिजिनल पार्ट एक ग्रुप के साथ अपने को मिलाया और वहाँ पर लड़े, अब बहुत सारे लोगों का कहना था कि वहाँ पर वोडों ने जो दरित समाज के वोडों में बटवारा किया, उसका भी इन्डारिक्ट फायदा बीजेपी को मिला, मैं नहीं जानता कि उत्तर प्रदेश में क् मिलकुल मुश्किल है, लेकिन हमारा ये एक एसेस्मेंट है कि अभी जो चल्चे का राजात की जो रणनीती है, वो काफी उल्ची हुई है, अब उधारन के तोर पे चुनाओ में गठबंधन की जब प्रक्रिया शुरू हुई है, तो इसके पहले ये पता चला कि उनका अख और बाचित के दर्म्यान क्या कुछ उभर के आ रहा था, इसका खुलासा नहीं हुआ था, अभी चंशे का राजाद ने पिछले दिनों खुलासा किया कि अब वो गठबंधन नहीं करेंगे, क्यों क्योंकि अखिले श्यादों ने उनका अपमांग किया है, क्या अपमांग क और बाद में लोगों ने बताया कि दो सीट के अलावा एक MLC सीट भी दी जा रही थी और चंशे कर आजाद को कहा जा रहा था कि आप बेशक चुनावन न लड़िये, हम आपको विधान सभा मिलाएंगे, विधान परिशक के थ्रूप, और इस तरह से विधान मंदल के आप इसी समस्याएं थी, इसको लेकर वो रूठ गए और वहां से वो निकल गए और बाद में आकर अगले गठबंधन की वारता के लिए का इंतिजार करने के बजाए, उन्होंने फॉरन मीडिया को आकर कहा कि अखिलेश यादों ने उनका अपमान कर दिया है, और वो को हराना हमारा मकसद है, हम उनके साथ फॉरन चले जाएंगे, आपको एक सीट नहीं देंगे, तब भी चले जाएंगे, अब पत्रकारों ने अखिलेश यादों से बात पूछ दी, अखिलेश यादों ने कहा, अरे बिलकुल, मैं तो उनको छोटा भाई मानता हूं, वो रहे थे, उन्होंने कहा, सौ सीट अगर अखिलेश यादों देंगे, तब भी हम नहीं जाएंगे, अब सवाल इस बात का है, कि अगर आप कहते हैं, कि बीजेपी को हराना आपका मकसद है, तो गठ बंधन में ये जो दरार है, इसका समाश शास्त्र क्या है, इसका राजनीत शास्त्र क्या है, इसके पीछे क्या कहानी है, अब एक फोन की चर्चा होती है, कि चर्चा जब हो रही थी, उसी समय एक फोन आया, अखिलेश यादों ने काया, और वो रूट के चले गए, अब सवाल इस बात का है, कि अगर अखिलेश यादों ने कह दिया, तो चंशे का राजाद को बताना चाहिए, पब्लिकली की वो फोन किसका था, तो कुल मिलाकर ये काफी उल्जा हुआ मसला है, और शंशे का राजाद, जब तीन साल, कुल मिलाकर तीन साल की एक राजिनितिक यात्रा है, और उसमें भी संगठन से ज़्यादा, उन्होंने अपने को प्रखियां भी बहुत बटोरते थे, मीडिया में जितना कवरेज उनको हाल के दिनों में मिला, उतना शायद मायवती जी को भी नहीं मिला, हाल के दिनों में, तो ये भी एक बड़ा दिल्चस्त मामला है, कि आखी टीवी पुरम या गोधी मीडिया जिसको कहा जाता है, उस तो इसलिए उनको नहीं मिला, अब ये भी एक लॉजिक है, लेकिन कुल मिलाकर चंशेकर आजाद की जो स्टाइल है, वो कांशीराम की स्टाइल तो बिलकुल नहीं है, बहुजन समाज पार्टी जब बनी उसके पहले भी कांशीराम बरसों तक उन्होंने काम किया, संगठन से उन्होंने चुनाव लड़ा पहला, और उसमें हार गये, लेकिन वो निराश नहीं हुए, लेकिन चंशेकर आजाद, एक चुनाव उत्तर प्रदेश का लड़े बगैर कहा रहे हैं कि आप हमको इतनी सीर दीजिए, कुछ लोग तो कहते हैं कि उनका इरादा ये भी था कि उनको जीतने के बाद अगर सरकार बनती है तो डेपिटी चीप निश्टर बनाया जाए, इसकी मैं कोई प्रामारिक्ता मेरे पास नहीं है, लेकिन ये अटकले हैं, इस पर भी काफी कुछ कहा गया है, तो हमारा ये कहना है कि ऐसी इस्तिती में एक लंबे समय तक संगठन को मजबूत करके और बहुजन आबादियों को एकजुट करके चुनाव मैदान में उतरने के बजाए, आखिर आप अकलेश यादो या किसी भी नेता से सिर्क सीटों को लेकर तालमेल का मसला है, उस पर अपमान सम्मान का मामला क्यों आप देख रहे हैं, एक बड़ा सवाल उ उनके साथ या लाइंस में चले जाएं, सब एक जुट हो जाएं, तो कुल मिलातर काफी दिल्चस्प ये पूरा का पूरा राजनितिक इनका एजन्डा रजर आता है, या राजनितिक जो सोच है, राजनितिक जो रणनीत ही है, चंशे खराजात की, अब देखना होगा कि आ गायम सिंग यादो की बहु हैं, उनकी पुत्र वदू हैं, उनके एक अखिलेश यादो के अलावा जो दूसरे पुत्र हैं, प्रतीक उनकी वो पत्नी है, और दिल्चस्प ये भी उनके साथ है कि वो उत्राखंड से उनकी पृष्ट भूमी है, तो उनका पहले जो नाम था वो अपरना विष्ट था, और अपरना विष्ट अपरना यादो हो गई, तो अपरना विष्ट यादो हो गई, अब योगी महराज की सब्ता जब आई सरकार आई, तो उसी समय से देखा गया कि अपरना यादो आदित इनाथ जी को निमंत्रित करके और कई अपने कारिक्रम उनका था वहां भी हो ले गई और योगी जी ने काफी उनकी तारीफ की तो एक अठकले लगाई जा रही थी कि क्या मुलायम सिंग की जो पुत्र वदू जो जिनके बारे में कहा जाता है कि बहुत महत्वाकांची है तो ये क्या सही है कि वो सियासत में जाएंगी इसको लेकर अठ्कले लगाया जा रही थी तो इस बीच में दोस्तो काफी कुछ होता रहा घर में और बताया जाता है कि मुलाइम सिंग यादो अखेलेश यादो दोवों ने समझाया कि आपको ऐसा नहीं करना चाहिए लेकिन वो अमादा थीं कि वो जाएंगी ही और हर हालत में जाएंगी अभी कोई नहीं जानता कि ये परिवार के अंदर कोई understanding है, setting है किसी खास वज़ा से या परना यादो के अपने नीजी जो पारिवारी की unit है मायका है और उनकी ससुराल है तो इनका दोनों का कोई खास दूसरा और आज नितिक कोई वज़ा है, कारण है या क्या है कोई नहीं जानता लेकिन भारती जंता पार्टी में आज वो शामिल हो गए और बड़े दिग्ज नेताओं की उपस्थिती में कोई बीजेपी में बड़ा नेता नहीं था प्रदान मंत्री जी अमेशा जी को छोड़ कर जितने बड़े नेता हैं उत्तर प्रदेश से सम्मंदित या राश्टी राजनीत से सम्मंदित बहुत सारी नेता मवज़ुद थे तो ऐसी स्थिती में उनको काफी भाव दिया गया जो आज तक राजनीत में कभी नहीं थी और अब सवाल इस बात का है कि इंटरप्रदेशन जो उत्तर प्रदेश की सियासत को समझने वाले लोग हैं मैंने कई लोगों से इस पर बात की दोस्तों मैं जब भी आपके सामने बात करता हूँ तो मैं जरूर बोलता हूँ लेकिन केवल मेरी ये बात नहीं होती है मैं तमाम एक्सपर्ट से बात करता हूँ आपके सामने आने से पहले और उनकी भी उनके जो आपजर्वेशन से उनकी रोश्णी में अपनी NLC सापके सामने पेश करता हूँ तो मेरी जो सोच है और मेरा जो आपजर्वेशन है और मुझे जो फीडबैक मिला उत्तर प्रदेश के बहुत सारे एक्सपर्ट से वो ये कि अपरना यादो को बीजेपी में शामिल होने से फायदा मिलेगा टिकट मिल सकता है MLB बन सकती है अगर गीत नहीं तो लेकίν जितना फायदा अपरना यादो को मिलेगा अपरना भिस्ट यादो उतना फायदा भारती जनेता पार्टी को हरगिस नहीं मिलने वाला है कूंकि समाजवादी पार्टी का जो जनाधार है जो Workbank है इसमें अपरना यादो की कोई सेंद नहीं है इसलिए नहीं सेंद हो लगा सकती हैं क्योंकि एक तो वो और राजनीतिक व्यक्तिकों हैं और दूसरी बात कि उनकी जो सामाजिकता है उनका जो पूरा का पूरा दाइरा रहा है उसका इस पार्टी के खासकर मुलाहिम सिंग यादो जब से राजनीत में सक्री हुए थे उससे और आज अखिलेश यादो जो उनके उत्तरादिकारी माने जाते हैं इस पार्टी में इसक स्वामी प्रसाद मौरिया वगरे आये इतने बड़े बड़े नेता तो वीजेपी भी दिखाना चाहती है कि लीजेजी हम आपके घर को तोड़ दिये अब आपके घर को तोड़ने से सियासत पर कितना असर पड़ेगा सपा का ये काना कठी नहीं लेकिन हां कुछ तो चल र